हालो एब्रीवान विल्कम टू माई चैनल आज मैं बनाने वाली हूँ एक स्वीट डिस यह ओडिसा का एक फेमोस स्वीट डिस है जिसको हम लोग बोलते हैं रसाबली और यह ओडिसा में एक डिक्ष्टिट है केंद्रापड़ा वहां में बलदर जीव की मंदिर में यह बोग ले रही हूँ इसको में उबाल रही हूँ फाड़ने के लिए मैं भिनेगार यूज कर रहे हूँ आप चाहो तो लेमन चूस पी यूज कर सकते हो जितना भिनेगार उतना ही पानी बस इसको दीरे दीर करके आड़ करके रूप को पढ़ेंगे दिखिए यह फटना सुरू हो दीके आछिछ लेंस काना चाही है फ इसको दो तिन बार दो लेंगे ले मंजूस नहीं सेंटे तो इसको डोछट पानी बिना रहे है है इसको एसे ही एग गंड़े तक चोड़ लेंगे और अब है अदग पतिले मेंए इसको पतिले में पांग यूज कर लिए प्यसने जो द एक लिटर दूद मेंने ले लिया है रब्री के लिए यह सेकंड प्रोसेस है यहां पे हम रब्री बना रहे हैं और इसके लिए इलाईची पाउडर चीनी चाहिए हमें दूद अभी उबलना स्टार्ट हो गया है तो चीनी हम आड़ करेंगे इस इस्ट्रेस पर मैं एक कटोरी चीनी डाल रहे हूँ आपको अगर ज्यादा मिठा चाहिए रब्री में तो आप ज्यादा डाल सकते हो बस इसको चलाते जाना है हो गया है कलर चेंज दूद का तो अभी इलाईची पाउडर हम डाल देंगे ज्यादा गाड़ा नहीं करना है रब्री को क्योंकि चेना बस जब इसमें जाएगा न तो वह भी अबज़र करने के लिए थोड़ा सा पतला रहना चाहिए अभी थर्ड प्रोसेस यहां पे हम चेना का जो डो बनाएंगे इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है यह बूरा सुखा हुआ है इसका गुठलियां हाथ से ही तोड़ देंगे अच्छी तरह से दो मिनिट इसको हाथ से मसल लेंगे और इसमें डालेंगे हम मैं यहां पे मेदा डाल रही हूं आप चाहों तो आटा भी डाल सकते हो एक चमज मैदा डाला एक चमज चीनी एक चमज सूजी डालना है और यह कंपल सरी है लेकिन सूजी आप स्किप कर सकते हो सिर्फ मैदा और चीनी डालना है या फिर आटा चीनी पाम की मतल से इसको अच्छी तरह से गून लेंगे यह बहुत जल्दी बन जाता है करीबन आट नौ मिनिट में यह सौप बन जाता है बस दिखिए किस तरह यह बन गया है चिपत भी नेरा आए अभी इसमें थोड़ा सा बेकिंग पावडर आड़ करेंगे और थोड़ी सी इलाच पावडर आड़ करके अच्छी तरह से मिक्स कर लिए देखे हो गया देखने में ही पता चल रहा है कि इत्मा सौप बना है डोड़ हो गया अभी इसको हम छेना बल्स बनाएंगे इस तरह हाथ से ही फ्लाटन करके एक लिटर दूद में करीबन बारा से तेरा आ जाएंगे छे रसावली अगर इस तरह चोटे मिडियम साइज का आप करो तो पर बड़ा हो तो आप छे से साथ आएगा देखिए सेप आप किसी भी सेप दे सकते हो लेकिन यहां पर अथ्रंटिक रसावली का जो सेप होता है ना बुई वाला दे रहे हूं बिसिकली सेप ही रिप्रेजेट करता है ना स्वीट इसको तो यह रसावली का अथ्रंटिक सेप ही है इस तरह हाथ से फ्लाटन करके बीच में से थोड़ी से एक होल जिसा बना के इसको रोडी कर लेंगे सब आप हो गया हमारे सारे चेनाबल्स टरी है अभी फ्राइज करने के लिए चलिए इसको फ्राइज करते हैं मैं यहाँ पर रिफाइंड ओयल ले रही हूं आप चाहूं तो घी में भी फ्राइज कर सकते हूं इसको गरम हो गया है तेल अभी एक एक तर के चेना बर्स डाल लेंगे इसमें देखिए बिल्कुल भी क्राग नहीं हो रहे हैं और अच्छी तरह से फूल भी रहे हैं बस इसको गोल्डन ब्राउन कलर आने तक हमें इसको फ्राय करना है अब सबको फूरी जगरनात-मंदिर पता ही होगा वहां का 56 भोग में से येक भोग है आप इसको घर में ड्राय कीजिए और इसका टेस्ट आपको पता चल जाएगा यह कितना टेस्ट है खाने में अगर आपको पता है तो आपको मालूम भी होगा इसका टेस्ट कितना अच्छा है यह हो गया है इसको हम निकाल लेते हैं दिखिए कितना सॉप बना है यह अभी जो रब्री हमने तैयर किया था उसको थोड़ी सी गरम करके थोड़ा साही गरम करके फिर डाल देंगे च्छना बस जो हमने फ्राइ करके रखा था वो रब्र में जाते ही नरम होना स्टार्ट हो जाएगा पस एक उबा लाने तब इसको गुप करना है देखें यह सॉप्टोना सूर हो गया है अभी बस उबला गया अभी ग्यास का फ्लेम आफ कर लेंगे थोड़ी सी इलाइचे पाउडर डाल के इसको हम कवर करके रख देंगे थंडा होने के लिए बस छोड़ देना है देखें ही मों में पानी आ रहा है नहीं अभी ठंडा हो गया है इसको प्लेट में निकाल लेते हैं देखें है अ मारा रस्ता बड़ी रेडी हो गया और अबरि का कलर इतना अच्छा आया है आप देख सकते हो और इतना अरि मैंने थोड़ी से आलमन लिया है इसको गार्णिस करने के लिए आप चाहो तो पिस्टा भी यूज़ कर सकते हो या फिर काजो बूर्चस से भी गानिस कर सकती हूँ लेकिन सल्वह इसको गानिस की जरुदी हिने ही यह व्यसएं भी बहुत खुशुरत लीर दि loftी देख ने पता चल रहा होगा उद ही कितना यम्मी दिख रहा है आप इसको घ्र में ड्राइब कीजिये और मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चानल को, तो फिर मिलते हैं अगली रेसिप में, थैंकियो फर वाचिल.